अस्सलाम वालेकुम। मेरा आज का नया novel है Tujh Sa Hy Jahan Mera, जो पेश किया जा रहा है ड्रीमर हालिम की फरमाइश पर। novel शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, जो इस channel पर नए हैं काइंडली मेरे channel को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें, कमेंट के ज़रिए अपनी राय पेश करें। चलिए चलते हैं अब novel की तरफ। novel Tujh Sa Hy Jahan Mera, जिनकी राइटर हैं फ़ातिमा नियाज़ी। मौसम खुश्क और सर्द था, जिस्म को जमाती हुई ठंडी हवाएं चल रही थीं। रात ने फ़िज़ा को एक अजीब सा सन्नाटा बख्शा हुआ था। रात के इस पहर अमीन विला की सारी बत्तियां रोशन थीं। लाउंज में अब्दुल मुबीन और उनकी अहलिया गुल सबा मौजूद थीं। मेज़ पर कॉफ़ी के कप और वस्त में खुश्क मेवा जात का बाउल रखा था। अब्दुल मुबीन गहरी सोच में गुम थे। गुल सबा ने उकता कर खामोशी को तोड़ा। जवाब दीजिए अमीन, इस बार भी आपने मुझे बलोचिस्तान नहीं जाने देना। मैं ही पागल हूँ जो आपसे उम्मीद लगाए बैठी हूँ। वो बेहद खफा लग रही थी। देखो गुल, इतने दिन भला मैं कैसे रहूँगा तुम दोनों के बगैर? मेरा तो आधा दिन नहीं गुजरता तुम दोनों के बिना। वो बेचारगी से बोले। तो फिर चलिए आप भी, वो बोली। अरे मैं जाऊंगा तो ये सारा कारोबार कौन देखेगा? वो माथा मसलने लगे। मैं कुछ नहीं जानती, हानल के भी वेकेशन चल रहे हैं, फ़ौरन से बेशतर दो टिकटें करवाइए, वरना उम्मीद भी ना लगाइएगा कि मैं पंजाब जाऊंगी फिर आपके चचाओं से मिलने। ये भी कोई बात हुई? मेरी भतीजी की शादी है, क्या कहेंगे लोग? वो गुस्से से कहकर अपना कीमती गाउन संभालती वहां से चल पड़ी। अब्दुल मुबीन मुंह बनाकर रह गए। ये शहर बलोचिस्तान था। इलाके में दूर दूर तक सन्नाटे का राज था। गांव में दाखिल होते ही निगाह सीधी ऊंची हवेली पर जाती थी, जो आज रंग बिरंगी बत्तियों से सजी हुई थी। करीब जाने पर सन्नाटे की जगह तेज़ आवाज़ में बजते बलोची गीतों ने ले ली। रात के इस पहर भी जैसे पूरी हवेली जाग रही थी। लॉन में खूबसूरती से टेंट लगाया गया था। सामने की तरफ स्टेज था, करीब ही देवहैकल साउंड सिस्टम था। स्टेज पर शहर से बुलवाए गए रक्कासों के जिस्म धड़क रहे थे। लॉन में कुर्सियों पर हवेली के तमाम मर्द मौजूद थे। कुछ की निगाह रक्कासों पर थी तो कुछ अपने स्मार्टफोन्स पर मसरूफ़ नज़र आते थे। भला ये भी कोई डांस है? बात तो तब थी ना जब नारान की ज़ोजा अली बेगम को बुलाया जाता। इबरार मुस्कुराया। हाँ, ज़ोजा अली बेगम के सगे चचाजाद भाई। आहिस्ता बोलो, अगर अभी किसी ने सुन लिया और बात खान बाबा तक पहुंच गई ना तो तुम्हें हमेशा के लिए ज़ोजा अली बेगम के पास छोड़ आएंगे। जासिम ने उसे खबरदार किया। What ever, अब ऐसे तो मत घूरो। एक तो इस हवेली में बंदा खुलकर बात भी नहीं कर सकता। इबरार मुंह बिगाड़ कर बोला और स्मार्टफोन पर गेम खेलने लगा।
वैसे पता नहीं अमरहान लाला कब आएंगे। जासिम के लहजे में महसूस की जाने वाली खनक थी। खान बाबा कल कह रहे थे एक दो दिन में आ जाएगा वो कालू खान। इबरार मुंह बिगाड़ कर बोला। शट अप, वो काला नहीं है, सांवला है। जासिम चिढ़ गया। तुम क्यों इतना टेम्पर लूज कर रहे हो, तुम्हें तो नहीं कह रहा। उन्हें भी मत कहो, जासिम बोला। क्यों ना कहूँ, इंतहा का मगरूर, खड़ूस और चालू इंसान है। इतने कम वक्त में सारी जायदाद पर कब्जा कर लिया और खुद को जाने क्या चीज़ समझने लगा है। ऐसा नहीं है, वो बहुत ही मेहनती और काबिल हैं। उनकी बदौलत ही आज हमारी पाकिस्तान की एग्रीकल्चर मार्केट में एक पहचान है। उन्होंने ही मेहनत करके हमारे काम को इतना फैलाया है। मेरे आइडियल हैं वो। जासिम मोहब्बत से बोला। Whatever, I don't like him. तुम्हारे पसंद ना करने से कौन सा उन्हें कोई फ़र्क पड़ेगा? तुम तो नकम्मे हो, हवेली के बाकी मर्दों की तरह, पर मैं उनकी तरह बनूंगा। हाँ, नकम्मा नहीं नवाब कहो। जब इतना कुछ है तो क्या ज़रूरत है काम करने की? यख, तुम्हारी सोच। जासिम मुंह बनाकर बोला और वहां से उठ गया। जासिम और इबरार कहने को जुड़वा थे, लेकिन उनकी सोच उनको एक दूसरे से यकसर मुख्तलिफ बनाती थी। उस शानदार हवेली में नजमुल हसन हूत अपने तीन भाइयों समेत रहाइश पजीर थे। नजमुल हसन के दो बेटे मीर अमर खान और मीर शाहजैन थे। बेटी माहनूर थी जो शादीशुदा थी। उन दिनों हवेली में मीर शाहजैन की शादी रचाई जा रही थी। नजमुल हसन के भाई नजमुल हसन फारूक हसन और तारिक हसन थे। उम्मे हानी सोने की पूरी कोशिश कर रही थी, लेकिन नींद आंखों से कोसों दूर थी। उम्मे हानी, तुम्हें खुशी से नींद तो नहीं आ रही होगी? उम्मे मरियम जो उसके बराबर में लेटी थी पुरजोशी से बोली। कैसी खुशी? उम्मे हानी ने सवाल किया। कल मेरा मिरहान जो आ रहा है, वो चहकी। अगले ही लम्हे कंबल के नीचे से उसे जोरदार थप्पड़ लगा। उफ हानी, इतना जोर से क्यों मारा? वो कराह कर बोली। मैं अमर खान के लिए नहीं, हानिल के लिए खुश हूँ, वो भी तो आ रही है। हाय सच्ची, तुम्हारे दो जान से प्यारे कितने वक्त बाद तुम्हें देखेंगे। बस चुप मरियम, वो भी कुछ नहीं लगता मेरा, इस तरह नाम ना लिया करो, किसी ने सुन लिया तो। दुनिया के सामने ना, मुझे तो पता है वो क्या लगते हैं, और वैसे भी बहुत कम वक्त रह गया है। शाहजैन लाला की शादी के फौरन बाद आप दोनों का नंबर है। मैंने खुद सुना है, कसम से खान बीबी अम्मी जान से कह रही थी। अच्छा ना, बस चुप, कितना बोलती हो, सो जाओ, अब रात बहुत होगी है। वो सुर्ख होते चेहरे को कंबल में छुपाते बज़ाहिर लापरवाही से बोली। ओके गुड नाइट। मुझे तो ऐसे चुप करवा रही हो जैसे तुम्हें फ़र्क ही ना पड़ता हो, पर मुझे पता है अंदर ही अंदर मन में लड्डू फूटा है, दिल में फैला डबल डिलाइट।
मरियम, तुम सोती हो या इस ठंड में तुम्हें मैं कमरा बदर करूं? कंबल के अंदर से उम्मे हानी की खफा सी आवाज़ बरामद हुई। अच्छा ना, सॉरी। वैसे एक बात बताएं, अगर अमर लाला फ्रांस से किसी गोरी को साथ ले आए फिर? मरियम, तुम्हारे मुंह में खाक। उम्मे हानिया दहल कर कंबल के अंदर से ही उसे एक जोरदार धमोका झड़ा। हाय अल्लाह, मैं मर गई, वो कराही। मर ही जाओ बड़बोली चुड़ैल। अब अगर तुम्हारी आवाज़ निकली ना तो मैं तुम्हारा गला दबा दूंगी। उम्मे हानिया दांत पीस कर बोली। अच्छा सॉरी, गुड नाइट, मरियम ने कहते हुए रुख मोड़ लिया और चंद लम्हों बाद ही वो गहरी नींद में चली गई। हानी ने एहतियात से कंबल हटाया और लैंप जलाकर साइड टेबल की दराज से एक तस्वीर निकाली। दो रोशन आंखें मुस्कुराकर उसे देख रही थीं। घुंघरियाले छोटे कटे बाल, बेहद पुरकशिश चेहरा। तस्वीर को देखकर हानी मुस्कुराई। हम्म जनाब, तो आप कल आ रहे हैं। चंद लम्हे मुस्कुराते हुए उस तस्वीर को देखती रही, फिर नरमी से मुस्कुराकर आंखें मूंद ली। भला ऐसा हो सकता है कि आपको देखे बगैर मैं सो जाऊं? खाने की मेज़ पर नाश्ता जब दिया गया था। अमीन साहब खामोशी से नाश्ता कर रहे थे, पर हानिल पुरजोश सी थी। गंदमी रंगत दमक रही थी, शरारती आंखें मुस्कुराए चली जा रही थीं। वैसे मामा कितने दिन रुकेंगे? बीस दिन से ज़्यादा की इजाज़त नहीं है, अब्दुल मुबीन संजीदगी से बोले। ओहो daddy, look at your face, why are you so sad? फेर की मैं भंगड़ा पावा, वो तप कर बोले। हानिल, डैडी को फ़िलहाल खामोश रहने दो, इनका मूड माशाल्लाह इतना अच्छा है कि अभी पंजाबी में शिकवों का नज़ूल जारी हो जाएगा, गुलसबा बोली। अब्दुल मुबीन ने खुफकी से हाथ झलाया। ओके, हानिल ने मुस्कुराहट दबाते हुए कंधे उचकाए। डैडी, मुझे मालूम है आप हमें बहुत मिस करेंगे, इसलिए इतने उदास हो रहे हैं। अब्दुल मुबीन ने जिताती निगाह बीवी पर डाली। आप भी चलिए ना हमारे साथ, हानिल बोली। नहीं, तुम लोग ही इंजॉय करो, मेरी फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं आ जाऊंगा तो बिजनेस कौन देखेगा, वो खुफकी से बोले। जब पंजाब जाना हो तो दो दो माह के लिए बिजनेस की फिक्र ही नहीं होती, गुलसबा बोली। तो मैडम सबा, मैं चार माह पहले से वाइंड अप कर देता हूँ सब, तुम्हारे ख़ानदान की तरह अचानक पंजाब में शादियों के शोशे नहीं छोड़े जाते। जी जी, मेरा ख़ानदान तो है ही जाहिल, यही कहना चाहते हैं। सच खुद ही तुम्हारे मुंह से निकल गया, मैंने तो ऐसा कुछ कहा ही नहीं, उन्होंने कंधे उचकाए। अब्दुल मुबीन साहब, मैं कह देती हूँ मेरे मुंह ना लगे, मुझे अपनी शामत को थोड़ी आवाज़ देनी है तुम्हारे मुंह लगकर बीबी। तभी पंगे बाजियां शुरू कर दी है ना सुबह सुबह। बीबी नाश्ता करें नाश्ता। अब क्या आप लोग अपना ये रोमांस बंद करेंगे प्लीज़? हानिल जो कब से उनकी नोक झोंक से लुत्फ़अंदोज़ हो रही थी, यकदम उकता कर बोली। तुम्हारी माँ ने शुरू किया, बेटा तुम तो जानती हो ना बलोच बीबियां कितनी तेज़ तरार होती हैं, वो शरारत से बोले।
जी बिल्कुल, और पंजाबी तो बड़े बीबे मासूम होते हैं, राइट? वो तप कर बोली। उफ, झगड़ते रहे आप। वो पैर पटक कर वहां से उठ गई। उन दोनों की नोक झोंक जारी थी। बलोचिस्तान की सुबह शाम की मानिंद महसूस हो रही थी। बादलों ने आसमान को पूरी तरह ढका हुआ था। तेज़ हवाएं हर एक शय को जलथल कर रही थी। स्याह कार तेज़ी से एक जानिब दौड़ रही थी। बैक सीट पर वो टांग पर टांग रखे नीम दराज था। स्याह टी शर्ट और सफ़ेद पैंट ज़ेब तन किए, पैरों में स्याह जूते थे। पूरी लेदर की जैकेट करीब रखी थी। उम्मे हानी खिड़की के करीब खड़ी थी। निगाहें पोर्च पर जमी थी। उसके चेहरे का एक एक नक्श उसकी खुशी का गवाह था। सब्ज रंग की शॉल कंधों के गिर्द लपेटे भूरे बालों के लेटे तेज हवा के झोंकों से उड़कर उसके गालों से टकरा रही थी। दफतन मरकजी गेट खुला और स्याह कार अंदर दाखिल हुई। पोर्च में नजमुल हसन और अंजुमुल हसन खड़े थे। उमर खान जो ही गाड़ी से उतरा, नजमुल हसन ने उसे गले लगाया। इतने माह बाद उसे देखकर हानी की रग रग में सुकून उतर आया था। वो मुस्कुराते हुए उसे देखती चली गई, यहाँ तक कि वो हवेली के अंदरूनी हिस्से की जानिब बढ़ गया। हानिल पलंग पर टांगे लंबी किए बैठी थी। गुल सबा सूटकेस में उसका सामान रख रही थी। मामा, हम पहले नानों की हवेली जाएंगे या सब्ज सब्ज महल? बेटा, नानो सब्ज महल आई हुई हैं और कुछ दिन में तुम्हारे मामू लोग भी सब्ज महल आ जाएंगे, तो गुलानी दर जाने का कोई फ़ायदा ही नहीं। मामा, ये नाम कैसे है, गुलानी दर और सब्ज महल? दर का मतलब होता है दरवाज़ा और गुल कहते हैं फूल को। मेरे अब्बा की पहलोटी की चार बेटियां थीं। उस वक्त लड़कियों की पैदाइश को इतना अच्छा नहीं समझा जाता था, लेकिन मेरे अब्बा तो हमसे बहुत प्यार करते थे और उन्होंने हवेली का नाम भी उसी हिसाब से रखा। गुलानी दर का मतलब है फूलों का घर। हमारे नाम से पहले भी तो गुल आता है। ओ वाह, और सब्ज महल, उसकी क्या कहानी है? सब्ज का मतलब तो सबको मालूम है ग्रीन, लेकिन बलोचों में सब्ज सांवले को भी कहते हैं। सब्ज महल नहीं है, ये सब्ज़े महल है, मतलब सांवले का महल। सांवले का महल? अजीब बात है, मुझे तो याद नहीं कि सब्ज महल में कोई सांवली रंगत का शख्स हो। माशाअल्लाह सब ज़रूरत से ज़्यादा गोरे हैं। गुलसबा हंस पड़ी। नहीं, एक है जो सांवला है। खैर छोड़ो ये बातें, तुम अपना बैग पैक रेडी करो, एक सूट टूथ ब्रश वगैरह रख लो। जाते के साथ ही थकन में क्या सूट केस खिंगालती फिरोगी। गुल सबा उसे हदायत देकर कमरे से निकल गई। गुल बीबी और नूर बीबी आपस में बहनें थीं और दोनों बहनों की शादी दो भाइयों से हुई थी। दोनों बहनें होने के साथ आपस में देवरानियां जेठानियां भी थीं। गुल बीबी की चार बेटियां थीं, एक जवानी में ही वफात पा चुकी थी। दो बेटियां गुलंबर और गुलसना अंजुमुल हसन और फारूक हसन से ब्याही थीं, जबकि गुल सबा शहर में ही ब्याही गई थी।
आज के दिन सब्ज महल में खूब रौनक लगी थी। यह रौनक अमर खान के आने पर नहीं लगाई गई थी, यह रौनक गुलसबा और हानिल की आमद पर लगाई गई थी। बड़े से हॉल में हवेली के तमाम अफराद मरकज़ी हॉल में जमा थे। गुलसबा बहनों के साथ बैठी थी, जबकि हानिल अपनी खाला ज़ात उम्म हानी, उम्म मरियम, उम्म ज़ैनब सनोबर और अमशिल के साथ बैठी खुशखबरियों में मसरूफ़ थी। चाय समोसों के साथ लुत्फ़अंदोज़ होती दुनिया जहाँ की बातें करती वो बेहद खुश दिखाई दे रही थी। कमरा बेहद कुशादा था, स्याह सफ़ेद इम्तिजाज के आला मयारी सजावट, स्याह दीवारों पर सफ़ेद जालीदार पर्दे थे, पलंग के सामने आतिशदान था जिसमें लकड़ियाँ चटक रही थीं। सोफे पर नजमुल हसन यानी खान बाबा बैठे थे और सामने ही जरनैन बेगम यानी खान बीबी बैठी थी। ड्रेसिंग टेबल के आगे खड़ा अमर खान कमीज़ के बटन बंद कर रहा था। खैरियत, आप दोनों एक साथ मेरे रूम में? नरमी से दरियाफ्त करता वो अपने बाल घुंघरियाले बालों को संवारने लगा। यहाँ आकर बैठो बेटा, खान बाबा ने नरमी से कहा। अमर खान ने इस बात में सर हिलाया और उनके सामने आ बैठा। तुम जिस कोर्स के लिए फरांस गए थे वो मुकम्मल हो गया ना? खान बीबी बोली। जैसा कि आप लोग पहले से जानते हैं, वो बोला। कुछ दिन बाद तुम्हारे भाई की शादी है, खान बाबा ने हिचकिचा कर कहा। जैसा कि मैं पहले से जानता हूँ, उसने कंधे उचकाए। गुल बीबी भी आई हुई हैं और सारा ख़ानदान भी यहीं होगा। तुम्हारी दादी चाहती हैं कि कुछ मज़ीद चीज़ें भी साथ साथ निपटा लें। खुद मुख्तार हो, कारोबार करते हो, समझदार हो। जरनैन बेगम बोलकर चुप हो गई। हाँ, और उनको लगता है कि तुम हवेली के किसी भी फ़र्द से बेतकल्लुफ़ नहीं हो और हम समझ सकते हैं ज़्यादा वक्त तुम्हारा पढ़ाई में बाहर गुजरा है और फिर यहाँ रहकर भी तुम ज़्यादातर डेरे पर और बाग में होते हो। लेकिन बेटा, हम सब तुम्हारे अपने हैं। वो अपना मुद्दा बयान करते हुए हिचकिचा रहे थे। तो आप लोगों को लगता है कि मैं यहाँ सबको गैर समझता हूँ, यही ना? वो संजीदगी से बोला। नहीं नहीं बेटा, मेरा ये मतलब नहीं था, खान बाबा गड़बड़ाए। जिनके सामने परिंदा पर नहीं मार सकता था वो अपने उस बेटे के सामने बिल्कुल बेबस से हो जाते थे। मतलब अभी रहने दीजिए बाबा जान, लेकिन हकीकत यही है कि आप लोगों ने ही मुझे इस हवेली से और यहाँ के लोगों से दूर किया है। लेकिन इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं कि मैं यहाँ सबको गैर समझता हूँ। रिश्ते निभाने का हुनर अल्हम्दुलिल्लाह है मुझ में। उसने एक गहरी जिताती निगाह बाप पर डाली, वो बेचैनी से पहलू बदल कर रह गए। और हाँ, मेरी माँ की कातला से कहें मेरे हवाले से फ़िक्रमंद रहना छोड़ दें। सर्द मोरी से कहकर उसने सोफे की पुश्त से टेक लगा ली। बेटा, वो एक एक्सीडेंट था, वो एक कत्ल था, वो चबा चबा कर बोला।
जिसके ज़िम्मेदार आप हैं। आपने एक गरीब मासूम लड़की से दूसरी शादी तो कर ली, लेकिन यहाँ लाकर भूल गए। पीछे आपकी नस्ल परस्त माँ ने मेरी स्याह रंग की गरीब मासूम मकरानी माँ के साथ जो सलूक किया, उससे जानकर भी आप अनजान रहे, क्योंकि आपको लगा एक दिन आपके पत्थर दिल माँ को उस नाजुक सी सांवली सलोनी लड़की पर रहम आ ही जाएगा। लेकिन आपकी माँ ने तर्स तो क्या खाया, सीधा सीधा कत्ल कर डाला। जब आप निभा नहीं सकते थे तो दूसरी शादी की ही क्यों, और कर भी ली तो आपका फ़र्ज़ था मेरी माँ की हिफाजत करना, आप नहीं कर पाए। एक पाँच साल के बच्चे के लिए उसकी माँ एक फरिश्ता होती है और उसका बाप उसका हीरो। जिस दिन मेरी माँ मेरी ज़िंदगी से चली गई थी, उसी दिन मेरा हीरो मेरा विलन बन गया था। I respect you because you are my father. I love you because I can not hate you. I love you because it's natural. But Baba, you don't deserve it. वो सपाट लहजे में बोला। रिलैक्स हो जाओ बेटा, ज़रनैन बेगम ने उठकर उसका कंधा सहलाया। I am fine. देखो बेटा, प्लीज़ बाबा जान, सीधा मुद्दे पर आइए। मेरी बात गौर से सुनो बेटा, बाबा सबसे ज़्यादा तुमसे प्यार करते हैं, उन्होंने सब तुम्हारी खातिर किया, तुम्हें पढ़ने के लिए बड़े इदारों में भेजा, तुम्हें इस जहालत भरे माहौल से दूर किया। आज तुम ख़ानदान के सबसे काबिल वेल मैनर्ड लड़के हो। हमारे गांव में, हमारे ख़ानदान में माएँ बच्चों को तुम्हारी मिसालें देती हैं। तुम्हारी शानदार डिग्रियां तुम्हारे मुस्तकबिल की ज़मानत हैं। इसके बावजूद तुम अपने बाबा से खफा हो, उनकी मोहब्बत पर शक करते हो। ये सब दौलत, जायदाद, ज़मीनें सब कुछ तुम्हारे बाबा ने तुम्हें दे दिया है। तुम्हारे बाबा तुम पर जान देते हैं बेटा। माजी में जो कुछ हुआ उसे भूल जाओ, आगे बढ़ो, एक खुशहाल पुरसकून ज़िंदगी की बुनियाद रखो। अमर खान लब भींचे सुनता रहा। हम तुम्हारी शादी करना चाहते हैं बेटा, ज़रनैन बेगम बोली। मेरी माँ मुझसे छीन कर आप लोगों ने मेरा बचपन, मेरी खुशियाँ, मेरी तमन्नाएं सब छीन लिया था। अब ये दौलत, जायदाद, तवज्जो और प्यार मुझे नहीं बदल सकता। मुझे तन्हाई से ज़्यादा किसी चीज़ में दिलचस्पी नहीं, और शादी जब करनी होगी कर लूँगा, फ़िलहाल इस बारे में सोचा नहीं है मैंने। कतई लहजे में कहकर वो वहाँ से उठ गया। खान बाबा फीकी रंगत लिए वहीं बैठे थे। अमर खान मोबाइल पर नजरें जमाए तेज़ कदमों से हवेली की पिछली जानिब बढ़ रहा था। पिछली राहदारी के सतून की आड़ में खड़ी उम्मे ज़ैनब और उम्मे मरियम ने ज़ुबान दांतों तले दबाई और एक दूसरे को सवालिया निगाहों से देखा। भागो, उम्मे मरियम ने सरगोशी की। लेकिन हानिल, अपनी फ़िक्र करो, मेहमान है वो, उसे कुछ नहीं कहेंगे, लेकिन हमें देख लिया तो सही की डांट पड़ेगी। चलो अब। उम्मे मरियम ने ज़ैनब का हाथ थामा और अंदरूनी हिस्से की जानिब दौड़ लगा दी।
हवेली की पिछली जानिब बने स्टोर रूम की छत पर हानिल हाथ में कैमरा लिए टेंट के अंदर होने वाले डांस की वीडियो बना रही थी। नाइस, अब ये वीडियो मैं तारा को दिखाऊँगी और बताऊँगी मेरे ननियाल वाले बिल्कुल भी बैकवर्ड नहीं है, वो ज़ेरे लब कहते हुए मुस्कुराई। स्टोर रूम की छत टेंट से ज़रा ही ऊपर थी और कदरे छुपी हुई थी और बिल्कुल आसानी से टेंट के अंदर का मंजर दिखाई दे रहा था, जबकि हवेली की छत ऊँची होने के बायस टेंट के अंदर झांकना मुमकिन नहीं था। तभी वो स्टोर रूम की छत पर मौजूद थी। अमरहान जनरेटर बंद करने की गर्ज से स्टोर रूम के दाखिल हुआ। छत का दरवाज़ा पहले से ही खुला देखकर वो ठटका और कंधे उचका कर लकड़ी की सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। जनरेटर के शोर और तेज़ बजते गीतों के बायस हानिल को खबर ही नहीं हुई कि कब अमरहान अहन उसकी पुश्त पर आ पहुँचा। क्या हो रहा है या? संजीदगी से सवाल किया। हानिल करंट खाकर उछली, कैमरा हाथ से छूट कर नीचे आ गिरा। उसने डरते डरते रुख मोड़ा और निगाह सबसे पहले मुकाबिल की टांगों पर डाली, फिर सामने खड़े शख्स को देखा। क्या मसला है, मेरी तो जान ही निकाल दी थी। उसके इंसान होने का यकीन होते ही वो कोफ्त से बोली और झुककर कैमरा उठाया। अमरहान ने अनजान निगाहों से उसकी जानिब देखा। हवेली में सिर्फ पांच लड़कियां थीं जिनके नाम ना सही शक्लें उसे ज़रूर याद थीं और ये उनमें से नहीं थी। और किसी में इतनी मजाल कहाँ थी कि उससे यूं बात करता। क्या कर रही हो यहाँ? उसने पहचानने की कोशिश तर्क की और संजीदगी से दरियाफ्त किया। नज़र नहीं आ रहा, आंखों की जगह बटन्स फिक्स हैं क्या? एक तो मेरी सारी शूटिंग का सत्यानाश कर दिया, ऊपर से इतना भी नहीं पता कि वीडियो बना रही हूँ, पेंडू कहीं का। वो अपनी वीडियो ज़ाया हो जाने पर सख्त तपी हुई थी। अमरहान ने ज़ब्त से मुठियाँ भींच ली। वो दिल ही दिल में हैरान सा खड़ा था। आज से पहले किसी ने इतनी गुस्ताखी का मुजाहिरा नहीं किया था। बी इन योर लिमिट्स, वो सख्ती से बोला। पेंडू वर्ड को ज़्यादा ही सीरियस ले लिया है जनाब, अब इंग्लिश का रोब झाड़ रहे हैं। अमरहान ने मुस्कुराहट दबाई और पलट कर जनरेटर ऑफ करने लगा। कैमरा ऑफ कर दो और अंदर जाओ, संजीदगी से कहकर वो जाने को मुड़ा। वाह, क्यों जाऊं अंदर? वो तिनक कर बोली। क्योंकि मैं कह रहा हूँ, उसने शहादत की उंगली से अपनी जानिब इशारा किया। तो तुम क्या मेरे अब्बा जी हो? स्टॉप इट, ये तुम क्या होता है आप कहो, और अगर अब कोई बदतमीज़ी की ना तो यहीं से उठाकर नीचे पटक दूंगा। नॉनसेंस, सिली गर्ल, दृष्टि से बोला। हानिल हैरत ज़दा रह गई। इस तरह तो किसी ने नहीं डांटा था उसे आज तक। वो चंद लम्हे साकित नज़रों से मुकाबिल की आंखों में देखती रही, फिर पैर पटक कर कैमरा ऑफ किया और सूं सूं करती रोती हुई उसके करीब से निकलती चली गई। खड़ूस कहीं के, जाते जाते वह गुस्से से बोली थी। अमरहान उसके बचकाना अंदाज पर मुस्कुरा कर रह गया।
अगर उम्मे हानी उसे यूँ मुस्कुराता देख ले तो शायद पागल ही हो जाए। उसे तो याद भी नहीं था कि वो आखिरी दफ़ा कब मुस्कुराया था। उम्मे हानी बावर्ची खाने में खड़ी चाय बना रही थी। चेहरे पर मुस्कुराहट खेल रही थी। सुर्ख और सफ़ेद रंगत दमक रही थी। बालों की ढीली चोटी कमर पर पड़ी थी। स्याह शॉल कंधों पर डाले वो सादगी में भी बेहद खूबसूरत नज़र आ रही थी। चूल्हे पर चढ़ी चाय उबल उबल कर ख़त्म हो चुकी थी। हेलो मैडम, गमगीर मुस्कुराती आवाज़ पर वो ख्यालों की दुनिया से बाहर आई। वो फरजान था जो पुरशोक निगाहों से उसका चेहरा हसार में लिए हुए था। अरे तुम कब आए? मुझे आए हुए एक घंटा हो चुका है, लेकिन आपको मालूम तब हो ना जब खुली आंखों से ख्वाबों में टहलना बंद करो। वैसे चाय बन गई क्या? कहते हुए शरारती निगाह खाली जले देगची पर डाली। उम्मे हानिया ने चौंक कर चूल्हे पर निगाह डाली। उफ अल्लाह, उसने अपना माथा पीट लिया। फरजान की हंसी छूट गई। वैसे किसके ख्यालों की दुनिया में इतनी मगन थी कि पता ही ना चला। उसका चेहरा सुर्ख हुआ। बताओ ना। चुप हो जाओ तुम। बताओ मामू भी आए हैं? जी बिल्कुल, आपके मामू भी आए हैं, तभी तो उनका इतना हैंडसम बेटा आपके सामने खड़ा है। मामू के हैंडसम बेटे, सफ़र कैसा रहा? बोरिंग, वो मुंह बनाकर बोला। उम्मे हानी ने चाय दोबारा चढ़ाई। वैसे तुम किचन में किसी काम से आए थे, कुछ चाहिए तो नहीं? नहीं, मैं ज़रा नबोल बाग तक जा रहा था अमर खान से मिलने, वो तो हवेली में पाया जाता ही नहीं। सोचा तुमसे मिलता जाऊं, जो किताबें तुमने मंगवाई थी वो मैं ले आया हूँ, ले लेना बाद में, सामान यहाँ वहाँ होगा तो मिलेंगी नहीं। ठीक है, वो मुस्कुराई। ये गाजर का हलवा है, ले जाओ उनको दे देना। गुल बीबी ने बनाया था रात को, लेकिन वो बगैर खाए ही चले गए। कहते हुए जल्दी जल्दी हलवा फ्रिज से निकाल कर उसने फरजान को पकड़ा दिया। फरजान ने खामोशी से लिया और किचन से निकल गया। उम्मे हानी ने महसूस किया कि फरजान का चेहरा बुझ गया था। वो कंधे उचकाकर चाय की आंच बढ़ाने लगी। शाम का पहर था। हवेली की छत पर तमाम कज़न जमा थे। चाय और कॉफ़ी के साथ दीगर लवाजमात वस्त में रखे मेज़ पर सजे थे। मजाक मस्तियाँ जारी थीं। हानी बज़ख यानी बेचारी, बैठ भी जाओ तुम, ये बार बार किचन के चक्कर ना लगाओ, हमें पता है तुम बहुत सुगड़ हो। ज़ैनब बोली तो सब हंस दिए। गरम गरम समोसे रोल भी तो तुम लोगों को ही चाहिए ना, वो मुंह बनाकर बोली। और तुम हानिल कैमरे की जान छोड़ने का इरादा है भी या नहीं? जासिम बोला। तुम तो बात ही ना करो, कहा भी था मुझे डांस की वीडियो बना दो पर नहीं, ऊपर से फिर उस खड़ूस ने भी मेरी सारी वीडियो ख़राब कर दी।
कौन खड़ूस? उसी वक्त अमरहान ऊपर आया था। सबके हंसते मुस्कुराते चेहरे साकित हुए, लड़कियां दुपट्टे दुरुस्त करने लगी। आप और कौन? वो मुंह बनाकर बोली। सबको सांप सूंघ गया। अच्छा जी, तो खड़ूस ने वीडियो की खराब की? बज़ाहिर सरसरी लहजे में पूछा। ये तो खड़ूस ही बता सकता है, वो कंधे उचका कर बोली। अमरहान ने मुस्कुराकर उसका मासूम चेहरा देखा। उम्मे हानी ने ठटक कर अमरहान का मुस्कुराता चेहरा देखा, उसका दिल डूबने लगा। आप चाय या कॉफ़ी लेंगे? उम्मे हानी ने उसकी तवज्जो हानिल पर से हटाने की खातिर कहा। नहीं शुक्रिया, आप लोग इंजॉय करें। जासिम और इब्रार, तुम दोनों नीचे आओ, मेरे साथ काम करवाओ, और कबीर तुम जाकर डेरा बंद करो। मुस्कुराहट सिमट चुकी थी। नरमी से उनको मुखातिब करके काम सौंपा और जाने को पलटा। जाते जाते हानिल के चेहरे पर नरम निगाह डालना नहीं भूला। उम्मे हानी की आंखें जलने लगी। खौफ ने उसके गिर्द घेरा तंग किया। वो उन बातों और कहकों से दूर होती गई। हानिल अपनी बातों में मगन थी। अमरहान तन्हाई पसंद और बेसंजीदा मिजाज था। भीड़, बातें, शोर उसे कभी पसंद नहीं रहा। हवेली में कई अफराद थे। माओ की पुकार, बच्चों के नखरे, शरारतें, हंसी मजाक, और उन लम्हों में वो खुद को बेहद तन्हा महसूस करने लगा था। पाँच बरस की उम्र में वो सबसे दूर खड़ा अपने चचा ज़ादों को माओ से नाज नखरे करता देखकर हर औरत में वो अपनी माँ का लम्स खोजने की कोशिश करता, मगर ममता की नरम गरम छाँव से महरूम रहता। दस साला शाहजैन और नौ साला मानूर की भी एक अपनी दुनिया थी। वो दोनों हर वक्त साथ पाए जाते। उन दोनों के बीच हवेली के किसी बच्चे की गुंजाइश नहीं थी। सहमे डरे से गहरी सांवली रंगत के अमरहान को तो पास भी न भटकने देते थे, जिसे उस हवेली में आए महज चार माह हुए थे। चचियाँ अपने बच्चों को उससे दूर रहने की तलकीन करती। ये हवेली उसके लिए बड़ी बदनसीब साबित हुई थी। यहाँ आने के दो माह बाद ही उसने अपनी माँ को खो दिया था। वो माँ जो हर वक्त उसे सीने में चिमटाए रखती, हर लम्हे उसके लाड उठाती। उसकी तन्हाई और हवेली के अफराद की बेतवज्जी को नजमुल हसन ने महसूस करती उसे ज़्यादा से ज़्यादा वक्त देने की कोशिश की, लेकिन वो घर के बड़े बेटे थे, तमाम जिम्मेदारियां उन पर आयद होती थीं। कोशिश के बावजूद भी वो उसे वक्त नहीं दे पा रहे थे। वो सात साल का हुआ तो उसे बोर्डिंग भिजवा दिया गया। उसके बाद उसका ताल्लुक हवेली के अफराद से बिल्कुल ख़त्म होकर रह गया। नजमुल हसन हर माह उससे मिलने आते, ढेरों खिलौने किताबें साथ लाते। उनको शिद्दत से अमर खान के साथ होने वाली नाइंसाफ़ी का एहसास था। वक्त गुजरने के साथ साथ खिलौनों की जगह जेब खर्च ने ले ली। गहरी सांवली रंगत बदल कर कुछ निखर गई थी। घुंघरियाले बाल ज़रा बड़े थे, पुरकशिश नकोश, सब्ज बड़ी आंखें, मुनासिब नाक और भरे भरे होंठ। छः फुट से निकलता कद। वो पंद्रह साल की उम्र में बीस का लगता था। मैट्रिक के बाद वो हवेली गया तो बहुत कुछ बदल चुका था।
उसकी शख्सियत की खूबसूरती को कोई नज़रअंदाज नहीं कर सका। उसकी खामोशी, संजीदगी और बेनियाजी पुरवकार महसूस होती। वो हवेली के तमाम छोटे बड़े लड़कों से मुख्तलिफ़ था। उनकी तरह शोखियाँ और तेज़ियाँ नहीं दिखाता था। बेहद सोच समझ कर बोलता, जो भी बोलता वो बेहद मुदल्लल और मुख्तसर होता। ज़िद नखरा करते शायद ही किसी ने उसे देखा हो। अब खान बाबा उसे हॉस्टल भेजने के हक में नहीं थे। मैट्रिक का रिज़ल्ट आते ही उसने रुखसत की इजाज़त चाही। बाबा, टिकट्स करवा दे मेरी। उस वक्त खान बीबी वहाँ मौजूद थी। उसकी बात सुनकर उन्होंने सुख की सांस ली। अब तुम्हें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं। अब मैं कहाँ नहीं जाऊँगा? उसने उलझन आमेज़ लहजे में बोला। खान बीबी दिल ही दिल में उनके फ़ैसले पर नाखुश हुई। बेटा, सब यहीं पढ़ रहे हैं, तुम्हारा शहर जाकर पढ़ना। सब तो शुरू से यहीं पढ़ रहे हैं ना, ये कैसे यहाँ एडजस्ट हो पाएगा? एडजस्ट क्या होना है, इसका घर है यहाँ, ख़ानदान है, इसे यहीं लौट कर आना है। लेकिन अभी के लिए मैं यहाँ नहीं रुक रहा। उसका लहजा और अंदाज कतई था, उसमें किसी इजाज़त और मिन्नत का अंसर शामिल नहीं था। ये उनकी पहली इख्तलाफ राय थी। पूरे गांव के मसाइल हल करने वाले, बड़े बड़े फ़ैसले सुनाने वाले नजमुल हसन को महसूस हुआ कि उनके लाडले अजीज़ अजान बेटे ने उनको अपनी ज़िंदगी का कोई फ़ैसला करने का हक नहीं दिया था और ये एहसास जानलेवा था। लेकिन मैंने फ़ैसला किया था कि तुम्हारा दाखिला यहीं करीबी कॉलेज में करवा दूँ। अच्छा खासा बड़ा कॉलेज है। मुझसे मशवरा किए बगैर आपको ये फ़ैसला नहीं करना चाहिए था। मेरा कोई इरादा नहीं यहाँ पढ़ने का। उसने रसान से कहकर कंधे उचकाए और कमरे से निकल गया। और उसी दिन खान बाबा ने फैसला कर लिया था कि वो उसे बाप बनकर नहीं, दोस्त बनकर देखेंगे। उन्हें उस फैसले पर पछताना नहीं पड़ता था। अमर खान आस्तीने कोहनियों तक मोड़े डेरे के चबूतरे के करीब झुका वज़ू कर रहा था। सारा ध्यान वज़ू पर लगाए वो इर्द गिर्द से बेनियाज था। हानिल कब उसकी पुश्त पर आ खड़ी हुई इसे खबर तक नहीं हुई। वो इत्मीनान से वज़ू करने का आदी था। इतना वक्त वज़ू में कौन लगाता है भला? वो उकता कर बुड़बुड़ाई। वो वज़ू से फारिग होकर टोपी सर पर जमाता चबूतरे से उतरा तो उसकी निगाह हानिल पर पड़ी। तुम यहाँ बाहर क्या कर रही हो? वो ज़रा बरहमी से बोला। आसपास मजदूर मौजूद थे और वो दुपट्टा कंधों पर डाले खड़ी थी। मुझे एक काम है आपसे। काम है तो फ़ोन इस्तेमाल कर लेती, बाहर क्यों आई हो? जासिम इमरान लोग कहाँ हैं? जाओ अंदर। वो संजीदगी से बोला। बड़े ही कोई इल मैनर्ड इंसान है आप। इंसान पूछ लेता है कि क्या काम है, बस डांटे ही जा रहे हैं, बदतमीज़ इंसान। वो मुंह बना कर बोली और पलट गई। वो हक्का बक्का खड़ा रह गया। उफ तोबा, हानी ये अमर खान लाला इतना खड़ूस है, इतने खड़ूस है, इतने खड़ूस है कि उनका नाम आसानी से गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में शामिल हो सकता है, ट्रस्ट मी।
मैडम हानिल, अभी तुमने उनका खड़ूसपन देखा ही कहाँ है? साल में एक दफ़ा भी गलती से मुस्कुरा दिया तो ठीक, वरना उनके चेहरे पर हमेशा चौबीस बज रहे होते हैं। जैनब हंसी। और लड़कियों से तो उसे ऐसी एलर्जी है जैसे उनको देखेंगे तो सात दिन तक उसको खुजली की बीमारी हो जानी है। मैं और वो हम उम्र है। शुरू शुरू में जब छुट्टियों पर आता था तो मुझे बड़ा क्यूट लगता था, लेकिन मजाल है जो कभी उसने मेरी तरफ देखा हो। ज़मीन को घूरता हुआ चलता है जैसे बाबा आदम के ज़माने से दफन ख़जाना इसी को मिलना है। सनोबर मुस्कुरा कर बोली। सनोबर आपी, अब तो वो देवर हैं आपके। मरियम हंसी। बस भी करो तुम लोग, ऐसा कुछ नहीं है, उनका मिजाज ही ऐसा है। कम अज़ कम हवेली के बाकी लड़कों की तरह आवारा और छचोरे तो नहीं है। हानी तब कर बोली। बाकी लड़कों में तुम्हारे भाई भी तो आते हैं। मरियम बोली। हाँ तो आते ने, सच तो सच है। वो कंधे उचका कर बोली। वैसे हानिल, तुम गई क्यों थी उनके पास? मेरे फ़ोन का रिचार्ज ख़त्म हो गया था। और वो आगे से बाहर क्यों आई हो? जासिम अबरार कहाँ है? अंदर जाओ, मतलब हद हो गई। वो मुंह बनाकर बोली। हानिल हवेली की छत पर खड़ी थी। सुनहरे बाल ऊंची पोनी में बंधे थे। सब्ज रंग की कुर्ती, सफ़ेद ट्राउज़र, दुपट्टा शानों पर गिरा था। कैमरा ऑन किए वो दूर के मनाजिर अक्स बंद कर रही थी। ऊंची ऊंची घाटियाँ, सब्ज़ा, केले और खजूर के दरख्त दूर से नज़र आ रहे थे। वाह, वो बुड़बुड़ाई। उसका सारा ध्यान अपने कैमरे पर था। क्या नाम है तुम्हारा? वो अमरहान था। पलटे बगैर ही वो उसे पहचान की। वाह, नाम तक मालूम नहीं, पता नहीं किस दुनिया में रहता है ये बंदा। वो दिल ही दिल में बोली। हानिल अमीन। ओके हानिल, सो तुम परसों डेरे पर आई थी, क्या काम था? वो दो दिन पहले की बात है और आप अब पूछ रहे हैं। एनीवे thanks, कबीर ने कर दिया था। वो अब के पलट कर उसकी जानिब देख रही थी। परसों नमाज पढ़ने के बाद वो बुरी तरह मसरूफ़ हो गया था और उसके जहन से ये बात पूरी तरह निकल चुकी थी। वो अपनी बेपनाह मसरूफियात की बिना पर अक्सर ही लोगों के काम भूल जाया करता था। उस वक्त मैं नमाज पढ़ने जा रहा था और फिर मेरे जहन से निकल गया था। वो वजाहत देकर खुद ही ठटका। मैं इसे क्यों वजाहत दे रहा हूँ? आप ही आप में बुड़बुड़ाया। इंसान कम अज़ कम पूछ ही लेता है कि क्या काम है, लेकिन आपको पता है आप में बिल्कुल भी मैनर्स नहीं है। वो मुंह बनाकर बोली। अमरहान हंस दिया। कोई और उसके सामने ऐसी बात करने का सोच भी नहीं सकता था। अमरहान ने उसका चेहरा देखा। हानिल की शरारती निगाहें उसी पर जमी थी। क्या देख रही हो? अल्लाह की शान देख रही हूँ कि आप जैसा खड़ूस इंसान भी हंस सकता है। अमरहान फिर हंस दिया। कहाँ से आई हो? कराची से। सबा फुप्पो की बेटी हो? उसने सवाल किया।
जी बिल्कुल, आपको मतलब अपने किसी रिश्ते का पता ही नहीं, इतनी भी लापरवाही अच्छी नहीं होती, वो आम से लहजे में बोली। अमर खान के चेहरे पर अचानक संजीदगी छा गई। अब नीचे जाओ तुम, संजीदगी से कहा। क्यों? वो उसके अचानक बदले अंदाज पर हैरान हुई। क्योंकि मैं कह रहा हूँ। तो कौन है आप? किसी सल्तनत के बादशाह हैं जो मैं आपकी बात मानूं? हर जगह से भगाने की कोशिश करते हैं। आपके कंधों पर तो चढ़कर नहीं खड़ी होती मैं। नीचे जाओ, हवेली में जाओ। What is wrong with you man? वो तप ही गई। अमरहान ने गहरी सांस दी और खुद ही नीचे की जानिब बढ़ा। अच्छा सुने, अमरहान पलटा और सवालिया निगाह उस पर डाली। मुझे नीचे क्यों भेजना चाह रहे थे? इसलिए। अमरहान सिगरेट और लाइटर की तरफ इशारा किया। ओ, तो आप स्मोकिंग करते हैं? वो भी उसके साथ हुई। हाँ, वो मुख्तसर सा कहकर तेज़ी से सीढ़ियाँ उतरने लगा। मत किया करें, सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। अच्छा, वो आम से अंदाज में कहता तेज़ी से सीढ़ियाँ उतरता गया। हानिल रेलिंग पर झुककर उसे नीचे उतरता देख रही थी। कुछ फासले पर खड़ी उम्मे हानी ने गौर से यह मंजर देखा था। उम्मे हानी किचन में चाय के साथ खाने के लिए समोसे, रोल और पकौड़े वगैरह तल रही थी। करीब ही कुर्सियों पर ज़ैनब, मरियम और हानिल मौजूद थी। सुनो लड़कियों, हानिल ने करीब रखे अखबार को मोड़कर माइक की शक्ल में ढाला और मुस्कुरा कर बोली। सुनाओ, हम हमातन गोश्त है, मरियम शरारती से बोली। मैं एक अहम ऐलान करने जा रही हूँ। करो करो, ज़ैनब ने कहा। हाँ, सो मैं आज नबोल बाग जा रही हूँ, कोई साथ आना चाहे तो आ सकता है। मेरी मेहरबानी से तुम लोगों की भी आउटिंग हो जाएगी। लो, तुम्हारी मेहरबानी से ना ये आउटिंग हमें करनी भी नहीं है। हज़ार दफ़ा की देखी जगह, और अब पहले जैसा नहीं रहा नबोल बाग के बाग का नन्ना सा बॉर्डर क्रॉस करके पहाड़ियों पर चढ़ जाओ। अच्छा, फिर कैसा है? बोल जी। ऊंची दीवारें लगा दी गई हैं चारों तरफ, अमर खान लाला की मेहरबानी से। वैसे ये अमर खान कुछ अलग ही है सबसे, नहीं? इस बात पर उम्मे हानी ने चौंक कर अपना सारा ध्यान उसकी बातों पर लगा दिया। हाँ, बहुत ही मगरूर है, किसी से बात बात नहीं करते, दरअसल खान बाबा के लाडले हैं ना तभी, ज़ैनब बोली। मगरूर तो नहीं है, बस थोड़े मूडी है, हानिल बोली। उम्मे हानी ठटक कर पलटी और उसका चेहरा टटोला। कोई सोच कोई रंग देखना चाहा। इतना काम भी करते हैं, वैसे हवेली के बाकी मर्दों को कभी कुछ करते नहीं देखा, और वो हर वक्त कुछ ना कुछ कर रहे होते हैं, हवेली में भी कम ही नजर आते हैं। तो क्या ये उसे देखना चाहती है? उम्मे हानी यकटक उसका चेहरा देख रही थी। उसका दिल चाहा जाए और उसका दिल चीर कर देखे कहीं वो उसकी सांसें छीन लेने का इरादा तो नहीं कर बैठी। मगर अमर खान अगर वो मेरे नसीब में है तो मिल जाएगा, उसने सोचकर खुद को तसल्ली दी।
वो बड़े से सब्ज गेट के सामने खड़ी थी। ये लंबी भूरी दीवार थी जो हद निगाह तक फैली हुई थी। हर चंद गज के फासले पर उसी तरह के सब्ज गेट थे। दीवार की ऊंचाई मुनासिब थी, सरों पर खारदार तारें लगाई गई थी। सड़क पक्की नहीं थी। सड़क के दूसरी तरफ गांव के मकानात बने थे, छोटे छोटे कच्चे पक्के घर। इतना चेंज कैसे? वो दिल ही दिल में हैरान हुई और गेट को धकेल कर अंदर दाखिल हुई। अंदर दाखिल होते ही खुद को चबूतरे पर पाया। चंद सीढ़ियां पार करती वो चबूतरे से उतरी। अब वो सब्जे पर खड़ी थी। दाएं तरफ नाला बना था जहां साफ पानी बह रहा था। बाएं जानिब उसे एक दो मंजिला इमारत नजर आई। ये क्या है? वो बुड़बुड़ाई। ज़रा सा आगे आई तो गेट बंद पाया। दूर से ही उसे बहुत से किसान काम करते दिखाई दिए जो सब्ज रंग की वर्दी में मलबूस थे, सरों पर कैप थी। वो मुतासिर निगाहों से देखती आगे बढ़ने लगी। एक तरफ खजूर के दरख्त थे, उसी के साथ केले के दरख्त थे। खुबानी, सेब, अंगूर, हर पल का अलग सेक्शन था। वो आगे बढ़ती गई। सामने बोर्ड नज़र आया जिस पर जिस पर वेज सेक्शन लिखा था। वो मबहूत रह गई। चंद साल कबल तक ऐसा कुछ नहीं था। सताइशी निगाह से देखती आगे बढ़ी तो फ्लावर सेक्शन नज़र आया। भीनी भीनी खुशबू फैली हुई थी। वो आगे बढ़ती रही। फ्लावर सेक्शन ख़त्म होते ही एक ऊंची दीवार से मुंह चिढ़ा रही थी। सामने ही एक गेट था, करीब ही एक बोर्ड नज़र आया, पोल्ट्री एंड डेयरी सेक्शन। यह ये मेरे मतलब का नहीं, अंदर बदबू ही होनी है। वो पलट कर फूलों के पास चली आई और अपना कैमरा ऑन करने लगी। जिस छोटी सी इमारत को वो पीछे छोड़ आई थी, उसी इमारत के एक कमरे में सैकड़ों मॉनिटर चल रहे थे। सामने ही चंद नौजवान बैठे निगरानी कर रहे थे। अमर खान उसी वक्त कमरे में दाखिल हुआ। सप्लाइजर आने वाले हैं अब्दुल्ला, तुम देख लेना सब, मुझे काम। कहते कहते वो रुका। उसकी निगाह मॉनिटर की स्क्रीन पर नजर आने वाले हानिल पर पड़ी और मॉनिटर होल्डर लड़का जो गहरी दिलचस्पी से स्क्रीन को घूर रहा था, उसका खून खोलकर रह गया। उसने हाथ बढ़ाकर झटके से स्विच ऑफ किया। वो जवान हड़बड़ा कर रह गया। सर, कोई जर्नलिस्ट फैमिली मेंबर है वो, और अगर जर्नलिस्ट भी हो तो तहजीब के दायरे में रहना बेहतर है। और अब्दुल्ला, लंच ब्रेक अनाउंस कर दो। अभी टाइम है सर। कर दो, वो संजीदगी से कहकर निकल गया। हानिल खामोशी से खड़ी वर्कर्स को जाता देखती रही। सब उसी इमारत की जानिब बढ़ रहे थे। खाने के बाद तमाम वर्कर्स कुछ देर वहीं आराम करते थे। हानिल, वो करख्त आवाज़ पर पलटी। आप? जी मैं। ये क्या तरीका है, कभी भी कहीं भी पहुंच जाती हो। एक घंटे बाद ऑर्डर की सप्लाई है और अब सारा काम रुक गया है। वो तपा हुआ था। सॉरी, मुझे अंदाज़ा नहीं था कि आपका इतना नुकसान होगा, मैं चली जाती हूँ, वो आज़रदगी से कहकर जाने लगी।
फ़ौरन ही अमर खान को अपने लहजे की सख्ती का अंदाज़ा हुआ। अब आ गई हो तो मत जाओ, आइंदा एहतियात करना। नहीं, मैं जा रही हूँ। कहा ना मत जाओ, मेरा मूड नहीं है, अब फिर कभी आ जाऊंगी। बन जाएगा मूड भी, आ जाओ, अमर खान कतियत से बोला। अजीब इंसान है आप, वो तिनक कर बोली। दिल तो चाहता है अजायब घर में भर्ती करवा दूं, वो मुस्कुरा दिया। पागल इंसान। वो बुड़बुड़ाती हुई उसके पीछे चल रही थी। वो लापरवाही से उसके दिए अलकाबात सुन रहा था जैसे वो किसी और को अलकाबात से नवाज रही हो। वो दोनों इमारत में मौजूद मीटिंग रूम में बैठे थे। सामने जूस के गिलास रखे थे। वैसे ये सारा फार्म मैं देख चुकी हूँ। आगे और भी सेक्शंस हैं जहाँ बैरूनी ममालिक से मंगवाए गए जानवर भी हैं। मसलन, वो हैरान हुई। ऑस्ट्रेलवी गाय के जोड़े, अफ्रीकी मोर, काफ़ी सारे नायाब परिंदे हैं। अच्छा, उनका भी कोई बिजनेस करते हैं? बिल्कुल। माशाअल्लाह, ये सब आपने किया है? हाँ, आइडिया जब बाबा के साथ शेयर किया तो वो राज़ी नहीं थे, लेकिन मैं डट गया और आज ये एक बाकायदा सिस्टम के तहत काम कर रहा है। अब गांव का कोई एक भी फ़र्द बेरोज़गार नहीं है। ना दिन भर काम करके लंबी लाइन में खड़े होकर मजदूरी के लिए खड़ा होना पड़ता है। मंथली बेस पर सबको सैलरी दी जाती है, सबका एक यूनिफॉर्म है। यहाँ की हर चीज़ टेस्ट होकर सेल पैक करके सप्लाई होती है। I am impressed. मुझसे? वो अबरू उचकाकर मुस्कुराया। बिल्कुल नहीं, आप अब भी एक खड़ूस और इंतहाई अजीबो गरीब शख्स हैं। मैं सिस्टम से मुतासिर हुई हूँ। ओह चलो कोई बात नहीं, वो हंस पड़ी। वैसे एक बात बताएं, सब लोग आपसे इतना डरते क्यों हैं? आप इतने बुरे तो नहीं हैं। तो फिर अच्छा हूँ। मैंने तो ऐसा नहीं कहा। चलें बताएं क्यों डरते हैं सब इतना आपसे? मुझे नहीं मालूम, तुम्हें पूछना चाहिए था ना कि क्यों डरते हैं। आखिरकार मैं भी उन जैसा ही आम इंसान हूँ। कम ऑन, आप उन जैसे बिल्कुल नहीं हैं। और मैंने एक बात पर गौर किया है कि हवेली के किसी मर्द को मैंने काम करते नहीं देखा सवाए आपके। और क्या गौर किया है? उसने नज़रें ज़मीन पर टिकाए सवाल किया। और ये कि आप हवेली के लोगों से कतराते हैं, बिल्कुल इसी तरह आपको देखकर सब खामोश हो जाते हैं। सबको लगता है कि आप बदलिहाज और बद इखलाक हैं। और तुम्हें क्या लगता है? मुझे? हाँ, मुझे लगता है कि आप पिछले पाँच मिनट से मेरे मुंह से अपने लिए तारीफ़ी अल्फाज निकलवाने की कोशिश कर रहे हैं। अमर खान का कहका उबल पड़ा। ओ नाइस, खड़ूस हंसता भी है। क्या तुम मेरा ये लक़ब बदलने के बारे में सोच सकती हो? मुझे लगता है कि तुम्हें इस बारे में सोचना चाहिए। मैं तुम्हारे साथ रूड नहीं हूँ।
ओ, सिर्फ मेरे साथ कोई ख़ास वजह? बिल्कुल है। वो क्या? वो हैरानी से उसकी जानिब देखने लगी। यही कि मोहतरमा आप हमारी मेहमान हैं और हम बलोचिस्तानी लोग बहुत मेहमान नवाज होते हैं। वो सुकून से बोला और उसके चेहरे पर ज़रा सी निगाह डालकर फ़ौरन हटा ली। हानिल ने गौर से इस हरकत को देखा। अमर खान, आप ऐसा क्यों करते हैं? वो हंसते हुए बोली। कैसा? जैसा अभी आपने किया, मेरी तरफ देखने से डरते हैं। ऐसा कुछ नहीं, उसने नफ़ी में गर्दन हिलाई। हानिल ने बामुश्किल अपनी हंसी दबाई। ऐसा ही है, आप हमेशा ऐसा करते हैं। देखिए, अगर आपको मेरी तरफ देखना अच्छा लगता है, ये मैं अच्छी लगती हूँ, तो आप मुझे बता सकते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है। तुमको भूख तो नहीं लग रही? वो फ़ौरन घबरा गया और सुर्ख चेहरा लिए बात बदलनी चाहिए। बावजूद पूरी कोशिश के वो अपना कहका नहीं रोक पाई और खिलखिलाकर हंस दी। अमरहान का दिल चाहा उसे हंसते हुए देखे, लेकिन वो फिर चोरी पकड़े जाने के डर से नजरें ज़मीन पर गाड़े बैठा रहा। चंद मिनट बाद एक मुलाजिम आया और अमरहान की इजाज़त लेकर उन दोनों के सामने खाना लगाया। चलो खाना खा लें, फिर उसके बाद मैं तुम्हें झील तक ले जाऊंगा, अमरहान उसके लिए खाना निकालते हुए बोला। हानिल मुतासिर सी उसे यकटक देख रही थी। मेरे बाबा भी इसी तरह खुद खाने से पहले मुझे सर्व करते हैं, अमरहान मुस्कुरा दिया। ये एक तंग सा रास्ता था जिसके दोनों जानिब झाड़ियाँ थीं। ख्याल से कदम रखना, कांटा न चुभ जाए, अमरहान उसे गाहे बगाहे ताकीद करता आगे बढ़ रहा था। हानिल रेत पर बनते उसके कदमों के निशानात पर पाँव रखती उसके पीछे मुस्कुराती हुई चल रही थी। चंद मिनट बाद वो झील तक आ पहुंचे। वाह, आज से पहले मैं यहाँ कभी नहीं आई। आखिरी बार बलोचिस्तान कब आई थी? अमरहान ने सवाल किया। चार साल पहले जब मैं नवी जमात में थी। चार साल पहले तुम नवी जमात में थी? तुम्हारी उम्र क्या है? अमरहान हैरान हुआ। अठारह साल। वाकई? वो हंस पड़ा। क्यों मैं शक्ल से बड़ी लगती हूँ? वो मुस्कुराई। नहीं, लगती तो छोटी हो, लेकिन मुझे लगा शायद तुम उन लड़कियों में से हो जो तीस की होकर भी अठारह की लगती है। अच्छा, ऐसी कितनी लड़कियों को जानते हैं आप? मेरी क्लास फेलो थी फेरी, मैं उसे अठारह उन्नीस का समझता था, लेकिन फिर मुझे पता चला कि वो मुझसे भी दो साल बड़ी है उम्र में। वो बोला। आपकी उम्र क्या है? मैं तुमसे आठ साल बड़ा हूँ। ये सच नहीं है। वो हैरान हुई। यही सच है, वो हंसा। कुछ देर वो यूं ही इधर उधर की बातें करते रहे। अब हमें चलना चाहिए, कुछ देर बाद अमरहान ने कहकर वापसी के रास्ते पर कदम रख दिए। हानिल खामोशी से उसके पीछे चलने लगी।
उम्मे हानी हॉल में कदरे कोने की तरफ कुर्सी पर बैठी थी, खामोश और बोझल सी। तभी ज़ैनब वहाँ से गुजरते हुए उसके पास आ रुकी। अरे हानी, तुम यहाँ क्यों बैठी हो? चौकीदारी का फरीज़ा भी तुम्हें सौंप दिया गया है। इस मजाक पर हानी मुस्कुरा भी नहीं सकी। ज़ैनब, हानिल आ गई? नहीं, अभी तक तो नहीं आई। सबा खाला भी पूछ रही है, तुम्हें कोई काम था उससे? नहीं, कोई काम नहीं है, तुम जाओ। अच्छा अल्लाह हाफिज़, मैं मार्केट जा रही हूँ, बड़ी मुश्किल से कबीर को मनाया ले जाने के लिए। तुम्हें कुछ लेना है क्या? नहीं, कुछ नहीं लेना, तुम जाओ, बाय। ज़ैनब हाथ हिलाकर वहाँ से चली गई। उसका दिल चाहा फूट फूट कर रो दे, अंदेशे उसकी नब्ज़ दबा रहे थे। तभी कोई दोबारा उसके करीब आया। हानी कैसी हो? आवाज़ पर उसने सर उठाकर देखा, वो फरजान था। ठीक हूँ, तुम कैसे हो? तुम्हें देखने के बाद मैं कैसे ठीक नहीं रहूँगा? वो मुस्कुराया। वो उलझन भरी निगाह उसकी जानिब देखने लगी। कोई काम था? नहीं, मैं लोगों की तरह हरगिज़ मतलब ही नहीं हूँ कि सिर्फ काम के वक्त ही याद करूँ। वो मुस्कुराहट दबा कर बोला और उससे ज़रा फासले पर बैठ गया। वो दिमागी तौर पर इतनी गैर हाजिर थी कि उसका तंज़ समझ ही नहीं सकी। फरजान ने उसकी गायब दिमागी महसूस की पर कुछ नहीं बोला, चुपचाप उसे देखता रहा। यहाँ क्यों बैठी हो? यूं ही फारिग थी तो यहाँ चली आई। तुम बताओ घर में सब कैसे हैं? ठीक है सब, सवाए तुम्हारे नाना के। क्यों, क्या हुआ उन्हें? वो परेशान होकर पूछने लगी। उदास रहते हैं, उनकी लैला जो यहाँ डेरा जमाए बैठी है। वो बोला तो हानी बेख्तियार हंस पड़ी। पागल, डरा ही दिया था। चाय पिला दो इसी बात पर, अपने हाथ की। अच्छा बनाती हूँ। वो उठी। फरजान भी उठकर उसके साथ चल पड़ा। और सुनाओ? किचन में कदम रखते हुए उसने फरजान की तरफ देखकर सवाल किया। क्या सुनना है? वो मुस्कुराया। रिजल्ट आ गया, आगे का क्या प्लान है? बाबा के साथ बिजनेस में इन्वॉल्व होने की तैयारी है। ये तो अच्छी बात है। हाँ अच्छी बात तो है, लेकिन इससे ज़्यादा अच्छी बात तब होगी जब मैं अपनी ज़िंदगी के सारे गोल अचीव कर लूँगा। तो इसमें क्या है, तुम आसानी से कर सकते हो। हाँ ठीक कह रही हो, लेकिन कुछ उलझन और अंदेशों ने परेशान कर रखा है। कैसी उलझन? दरअसल मैं किसी को पसंद करता हूँ, समझ नहीं आ रहा कि पहले उसे बताऊँ या अम्मी को। ये तो थी उलझन, और अंदेशा ये है कि वो रद्द ना कर दे। तुम्हें क्यों कोई रद्द कर देगा? तुम अच्छे खासे हो। अच्छा खासा होना काफ़ी नहीं ना, रद्द करने की तो कोई भी वजह निकल आती है। इतने अंदेशे पालने की ज़रूरत ही क्या है? जो होगा तुम्हारे भले के लिए होगा। फ़िलहाल अपने बिजनेस पर ध्यान दो, बाद में ये भी देख लेना। दुरुस्त कह रही हो, फ़िलहाल अम्मी से बात कर लूँगा, जो बेहतर लगे। चाय में इलायची डाल दूँ अगर कहो तो। उसने पलट कर फरजान की जानिब देखा।
हाँ डाल दो। साथ में नगट्स लोगे या समोसे फ्राई कर दूँ? कुछ भी चलेगा, फरजान नरम मुस्कुराती नज़रों से उसकी जानिब देखते हुए बोला। हानी सर हिलाकर अपने काम में मसरूफ़ हो गई। सफ़ेद जीप रेत उड़ाती तेज़ रफ्तारी से एक जानिब दौड़ रही थी। हानिल निगाहें मोड़े मुसलसल अमर खान की जानिब देख रही थी। आपका दिन कैसा गुजरा आज? बहुत अच्छा। मैं अपनी पूरी छब्बीस साल ज़िंदगी में इतना नहीं बोला जितना आज बोला है। तो अच्छी बात है ना, बोलना चाहिए। अब इंसान को इतना भी कम गो नहीं होना चाहिए कि सामने वाला आपको कुव्वत गोई से ही महरूम समझने लगे। खुद ही सोचे, इतना अच्छा खासा हैंडसम बंदा गूँगा लगे, ये दुख सामने वाले के सीधा दिल पर जा लगेगा। अमर खान हंस पड़ा। आपकी शम्स मम्मी को मैंने देखा नहीं, पर शायद आप उन पर ही गए हैं। आपका चेहरा हवेली में किसी से नहीं मिलता। हाँ, उसने गहरी सांस दी और अचानक ही उदास दिखाई देने लगा। हानिल खामोश हो गई। अमर खान सपाट चेहरा लिए गाड़ी चला रहा था। हानिल कमरे में दाखिल हुई तो उम्मे हानी पलंग पर नीम दराज थी। उसे आता देखकर वो उठ बैठी। हाय हानी। हानिल ने हाथ हिलाया और धप से सोफे पर गिरी। कैसी रही सैर? मरियम जो करीब ही लेटी थी आम से अंदाज में पूछने लगी। यार बहुत ज़बरदस्त, वो मुस्कुराई। अमर खान साथ था? हानी अजीब से एहसास में गिर कर बोली। हाँ, पता है हानी, हमेशा मुझे जितने भी मर्द नजर आए सब बहुत ही अजीब मेंटेलिटी के होते हैं। अपनी मर्दानगी का ज़ाम जिताने वाले जिस अंदाज में आपसे बात करते हैं, जिस तरह आपको घूरते हैं, मुझे हमेशा ऐसे मर्दों से नफरत रही है। और जानती हो, मुझे लगता था सब भी ऐसे होते हैं। हानी उलझन ज़दा सी उसे सुन रही थी। लेकिन पता है अमर खान कैसे हैं? वो पुरजोशी से कहती सोफे पर सीधी होकर बैठी। नोबल मैन जैसे, polite, kind, caring, you know what, बहुत अच्छा लगता है उसके साथ वक्त गुजारना। वो सरशार सी कहती दोबारा सोफे पर पीछे की जानिब नीम दराज हुई। उम्मे हानी और मरियम फटी निगाहों से उसकी जानिब देख रही थी। हानिल, अमर खान लाला तुमसे आठ साल बड़े हैं और तुम तो उम्मे हानी से भी तीन साल छोटी हो और कम ऑन, ये एज कहाँ से बीच में आ गई? हानिल ने उसकी बात दरमियान में ही उचक ली। तुम बताओ हानी, उन्हें क्या पसंद है? तुम्हें तो वैसे ही सबकी पसंद का पता है ना। उससे उम्मे हानी गायब दिमागी से बुड़बुड़ाई और खाली नज़रों से उसे देखा। हानिल, अमर खान मेरा है। उसके सिर्फ लब हिले थे, आवाज़ का गला हानिल के चेहरे पर फैली खुशी ने घोंट दिया। हानिल, तुम्हें सबा फुप्पो बुला रही हैं। उसी वक्त कमरे में कबीर झांक कर बोला। मैं आती हूँ, वो कहकर उठी और कमरे से निकल गई।
ऐसा कौन करता है? मैं हर वक्त हर लम्हे उसकी सोचों में रहती हूँ, उसकी हर तकलीफ़ पर तड़पती हूँ, उसकी सलामती की दुआ करती हूँ। मुझे लगा वो मेरा है, हमेशा ये सोचा। और उसे मेरी चाहत नज़र नहीं आई। मुझसे तो कभी अज खुद बात भी ना की, मुझे तो कभी एक मुस्कुराहट तक नहीं बख्शी। ये कैसा इंसाफ है? हानिल मेरी मुट्ठी से मेरे ख्वाब पानी की तरह बहा रही है। उसे मिले हुए महज चंद दिन हुए हैं और मैं तुम्हें कब से दिल में बसाए बैठी हूँ। तब से जब लड़कियाँ गुड्डे गुड्डियों की ब्याह रचाती हैं, बारिशों में नंगे पाँव दौड़ती हैं, उस वक्त मैं उसका दीदार मांगा करती थी। हानिल को तो मैं बददुआ भी नहीं दे सकती, वो तो बेकसूर है, ला इल्म है, लेकिन वो एक बार तो मेरी मोहब्बत को महसूस करता। खामोश मोहब्बत का यही हाल होता है। मरियम सर्द मोरी से बोली, अगर तुम अमरहान लाला से कह देती तो आज ये दिन ना देखना पड़ता। ठीक है, हानिल प्यारी है, पर उसका तुमसे क्या मुकाबला? ना तुमसी रंगत है, ना तुम जैसा कद काट। और ये अमरहान लाला जाने उस सूखी सड़ी हानिल में क्या ढूंढ रहा है? और ये हानिल, उसे शर्म नहीं आती किस तरह बेशर्मी से उस अपने प्यार का इजहार कर रही थी, जाहिल लड़की। मरियम, ऐसे तो ना कहो उसे, वो बहुत मासूम और प्यारी लड़की है। वो जिस माहौल में रहती है वहाँ ये सब आम है, और हो सकता है ये हमारी गलत फहमी हो। वाह, सही कहते हैं, मोहब्बत बला की खुशनुमा होती है। हानि कोई गलत फहमी नहीं है, ये सोचो, याद करो, आज तक उसने कभी हवेली की किसी लड़की की जानिब निगाह उठाकर भी देखा है? कोई बात की है? नहीं ना। और याद है उस रोज़ छत पर किस तरह हानिल से बात की थी, किस तरह मुस्कुराए थे। आज हानिल के साथ पूरे फार्म की सैर किया, उसे झील पर ले गया, दोनों ने साथ खाना खाया, साथ चाय पी और उसे ड्राइवर के साथ नहीं भेजा, खुद हवेली के अंदर तक अपनी जीप में छोड़कर गया है। क्या पता वो आदाब मेज़बानी निभा रहा हो। उम्मे हानी अजीब से अंदाज में बोली, हाँ, आदाब मेज़बानी वो अमर खान जिसे मालूम ही नहीं होता हवेली में कौन आ रहा है कौन जा रहा है, वो आदाब मेज़बानी निभाएगा? अहमकों की जन्नत से निकल आओ बीबी, वो आदाब मोहब्बत निभा रहा है, आदाब मेज़बानी से उसका दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं। उसे जाकर बताओ, इससे पहले कि पानी सर से ऊंचा हो जाए। नहीं, उम्मे हानी कतियत से बोली, मैं भीख मांगने नहीं जाऊंगी। तुम तो जानती हो ना कितनी खुददार हूँ मैं, तुम्हें मालूम है ना मैं कभी कुछ नहीं मांगती, और मोहब्बत की भीख तो कभी नहीं। वो मेरा है तो मुझे मिल जाएगा। ना चाहते हुए भी आंसू उसकी आंखों से फिसलते चले गए। मरियम दुख और तासुब में घिरी उसे देख रही थी। रात का आखिरी पहर था, अंधेरा चारों तरफ फैला हुआ था। उस स्याह रात की तारीकी में एक स्याह जीप आकर सब्ज महल में आकर रुकी। अंदर से एक शख्स बरामद हुआ। उसकी शक्ल वाज़ेह नहीं थी, लेकिन उसके जिस्म पर शायद सफ़ेद लिबास था। वो ज़ोरदार आवाज़ से जीप का दरवाज़ा बंद करता अंदर की जानिब बढ़ गया।
सुबह हवेली के तमाम अफराद डाइनिंग टेबल के गिर्द मौजूद थे। सरबराही कुर्सी पर खान बाबा बराजमान थे, जो खामोश निगाहों से बहराम का चेहरा देख रहे थे, जो चंद मिनट कबल आकर बैठा था। बाकी सब बेदिली से नाश्ता कर रहे थे। तुम कब आए? आखिर उन्होंने खुद ही बात का आगाज़ किया। रात को वैसे घर में कोई तकरीब है क्या? जी बिल्कुल, शाहजैन की शादी है। वाह भाई, शादियां चल रही हैं, हमारे बारे में भी कुछ सोच लिया करें। उसने कहते हुए निगाह सर झुकाए नाश्ता करती अमशल पर डाली। सोच लेंगे तुम्हारे सुधरने के बाद। तुम यहाँ आ तो गए हो, लेकिन मेरी एक बात कान खोलकर सुन लो बेराम, यहाँ कोई गड़बड़ नहीं चाहिए मुझे। और ये मत समझना कि तुम्हारी सरगर्मियों की मुझे खबर नहीं, सब जानता हूँ मैं। मैं कोई गलत काम नहीं कर रहा, सब करते हैं। ओ जनाब आए हैं। उसी वक्त अमरहान अंदर दाखिल हुआ। सब ने दहल कर एक दूसरे को देखा। बिल्कुल, बेहराम ने दांत पीस कर अमरहान की जानिब देखा। बोरिया बिस्तर लपेटो और निकलो इधर से, शाबाश। अमरहान ने खून आलूद निगाह उस पर डाली। अमरहान बेटा रिलैक्स। खान बाबा फौरन उठ गए। इस गद्दार को निकाले घर से, ये मैं जाऊं। अमरहान धाड़ा। बेहराम मुस्कुराते हुए से देख रहा था। हाय मुहब्बे वतन पाकिस्तानी शहजादे, तेरी वफादारी पे कुर्बान जाऊं। बकवास बंद करो, अमरहान चिल्लाया। अमरहान बड़ा है वो तुमसे, तमीज से बात करो। अंजुम हसन सर्द मोरी से बोले। ये सिर्फ उम्र में बड़ा है चाचा जान, इसकी सोच एक नुक्ते से भी छोटी है। गद्दार नमक हराम इंसान। अरे तुम्हारी नमक हिलाली ने क्या दिया पाकिस्तान को, या इस पाकिस्तान ने तुमको क्या दिया? गिनने बैठूंगा तो ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, लेकिन तुम जैसा दुश्मन की उंगलियों पर नाचने वाला गद्दार कभी नहीं समझेगा। अमर खान सुर्ख चेहरा लिए बोल रहा था। हा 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 हा, बेहराम जिताती कहका लगा कर हंस पड़ा। अमर खान चंद लम्हे उसे देखता रहा, फिर पलट गया। यार बेहराम लाला हमेशा गलत वक्त पर आते हैं। चुप हो जाओ ज़ैनब, मरियम को बुरा लगा। मेरा वो मतलब नहीं था। जो भी मतलब हो, मेरा भाई जैसा भी है उसका उस घर का बेटा है, जब चाहे यहाँ आ सकता है। और अमर खान लाला, हाँ। मरियम जज्बाती लहजे में कहकर वहां से जाने लगी। तभी हानिल अंदर दाखिल हुई थी। मरियम कहाँ जा रही हो? तुम्हें इससे मतलब अपने काम से काम रखो, वो गराई। हानिल फटी निगाहों से उसे जाता देखती रही। परेशान मत हो हानिल, उसका मूड ख़राब है। ज़ैनब को भी मरियम का रवैया अजीब लगा, लेकिन उसने हानिल को तसल्ली दी। हवेली में सबका रवैया अजीब है, आज क्या हुआ है? तुम सुबह जल्दी उठ जाती तो पता चल जाता, इत सब इतना तमाशा हुआ था। दरअसल बहराम लाला आए हैं। कौन बहराम? ओ मरियम के लाला, अमशल के मंगेतर। हानिल चौंकी। हाँ वही।
तो अगर वो आ गए तो इसमें इतनी परेशानी होने की क्या बात है? हानिल ने सवाल किया। यार, वो ज़रा अलग टाइप के हैं, उनकी सरगर्मियों की वजह से कोई उन्हें ख़ास पसंद नहीं करता, लेकिन वो भी इसी घर के फ़र्द हैं तो बर्दाश्त करना पड़ता है। खैर, देखते हैं ये शादी कैसे गुजरेगी। ज़ैनब सर झटक कर कहती कमरे से निकल गई। हानिल अब भी उलझी हुई थी।